नमस्कार दोस्तों, के से संबंधित स्टूडेंट्स के लिए कुछ और ज़रूरी जानकारी अपडेट्स हैं, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। प्राइवेट या डिस्टेंस वाले जिन छात्रों का आज पेपर है उन सभी को उनके पेपर के लिए best wishes, best of luck.
और जिन स्टूडेंट्स का SOFTWARE से एग्ज़ाम है वो क्रोम ब्राउज़र या फिर फायरफॉक्स ब्राउज़र का ही इस्तेमाल करें। पहले ही सारा ही हिस्ट्री क्लियर करके रखें, जो डेटा है कैच है वो क्लियर करके रखें एग्ज़ाम से पहले, ताकि आपको एग्ज़ाम में कोई दिक्कत ना आए।
क्षेत्र विश्वविद्यालय में ऑनलाइन पेपर सेटिंग मॉड्यूल लागू, वीरवार को इसे लागू कर दिया जाएगा। इसके लागू होते ही काम को मिलेगी गति। डॉक्टर हुकम सिंह। और पहले जो लाखों रुपए भी खर्च होते थे और साथ साथ काफ़ी मात्रा में कागज का भी इस्तेमाल होता था। और इसके अलावा स्टूडेंट्स के लिए कुछ और ज़रूरी जानकारी किन किन के एग्जाम SOFTWARE से होंगे और किन किन को बाहर रखा गया, इसके अलावा कुछ और जानकारी तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहें। एग्जाम के रिगार्डिंग एक और जो बड़ी जरूरी खबर है कि हाईटेक SOFTWARE से केयू सिर्फ दूरवर्ती पर रखे ही नज़र, REGULAR परीक्षाओं को रखा बाहर। एक करोड़ में खरीदा नकल रोकने का SOFTWARE REGULAR में नहीं होगा यूज। REGULAR की होती है हर शिक्षक को जानकारी, REGULAR की होती है शिक्षक को जानकारी, दूरवर्ती में हर छात्र की जानकारी संभव नहीं। स्थिति सामान्य, ऑफलाइन हो सकती थी परीक्षा, एग्जाम ऑफलाइन हो सकते हैं, सभी सेक्टर खुल चुके हैं, लेकिन ऑफलाइन की बजाय ऑनलाइन का भी विकल्प केयू प्रशासन की तरफ से दिया गया। केयू प्रशासन ने विद्यार्थियों को ऑनलाइन का भी ऑप्शन दिया। वेबकैम सिर्फ दूरवर्ती परीक्षाओं पर रखेंगे नज़र, यानी कि जो प्राइवेट या डिस्टेंस के एग्जाम्स होने हैं उन पर ही ये SOFTWARE लागू रहेगा। और जब REGULAR के बारे में कहा गया कि REGULAR पर यूज क्यों नहीं किया गया, तो ये कहा कि इन परीक्षा में गूगल मीट से नज़र रखी जा रही है। और ये पता नहीं किस एक्सपर्ट का व्यू ले आए, तीन चार घंटे में कह रहा है कि औसतन बारह जी बी डेटा लगेगा। तो गूगल मीट पर भी इतने सारे पेपर दिए हैं स्टूडेंट्स ने, किसी का दो जी बी से फालतू डेटा नहीं लगा, दो जी बी से कम ही डेटा लगता है। तो ये पता नहीं कौन सा एक्सपर्ट है या कौन सा बारह जी बी डेटा बना दिया। तो इसके बारे में आप सभी अपनी अपनी राय जरूर दें। और ये कह रहे हैं इंटरनेट डिस्कनेक्ट होने पर हो सकती है कार्रवाई, जैसे ही कहा गया था कि कोई भी छूट नहीं दी जाएगी, इंटरनेट डिस्कनेक्ट होने पर कार्रवाई की जाएगी। फ़ोन आ गया बीच में तो भी कार्रवाई हो सकती है। तीन घंटे तक अपनी सीट नहीं छोड़नी है, जबकि गांव में इंटरनेट कनेक्टिविटी का सामना भी करना पड़ेगा। तो अगर SOFTWARE में खामियां पाई गई तो इसका विरोध किया जाएगा। जैसे ही स्टूडेंट्स की तरफ से ये भी कहा गया था कि जब मॉक टेस्ट ले रहे थे तो तब भी ये SOFTWARE हैंग हो रहा था, SOFTWARE में भी कमियां पाई गई थी। तो अगर ये एग्ज़ाम के दौरान देखने को मिला, अगर स्टूडेंट की तरफ से कोई भी कमी नहीं आई और अगर कमी SOFTWARE की तरफ से आई तो इस बात का पुरजोर विरोध किया जाएगा। और ये कहा गया है कि REGULAR में इसे यूज करने के पीछे ये तर्क है कि REGULAR स्टूडेंट के बारे में शिक्षक को पूरी जानकारी होती है, दूरवर्ती में हर छात्र छात्रा की जानकारी रखना संभव नहीं है, इसलिए विशेष SOFTWARE का प्रयोग किया जाएगा। दूसरे में REGULAR में ऑनलाइन परीक्षा में गूगल मीट से नज़र रखी जाएगी, यानी कि REGULAR के जो एग्जाम्स होंगे वो गूगल मीट से निगरानी रखी जाएगी। अब ये भी सवाल है कि जब REGULAR परीक्षा में गूगल मीट से नज़र रखी जा सकती है तो दूरवर्ती में भी यह संभव था, तो ऐसा क्यों नहीं किया गया? इस संदर्भ में आप सभी अपनी अपनी राय जरूर दें।
और अच्छे तरीके से अपना पेपर दें। पीडीएफ में आपका पहला पेज एडमिट कार्ड रहेगा, एडमिट कार्ड पर फोटो लगी और सिग्नेचर किए हों, उसके बाद आपके आंसर बुक के पेज रहेंगे, हर एक पेज पर सारी डिटेल्स लिखी हो, सिग्नेचर जरूर कर लें। और जो आप क्वेश्चन नंबर अटैम्प्ट करेंगे वो सीट पर बीच में साफ तौर पर लिखा हुआ दिखाई देना चाहिए। आप सभी अच्छे तरीके से अपने एग्जाम जरूर दें। सभी को एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक। जो भी अपडेट्स होंगे लगातार आपके साथ शेयर की जाएंगी। ऐसी अपडेट्स पाते रहने के लिए चैनल से जरूर जुड़े रहें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। कमेंट बॉक्स में अपनी अपनी राय जरूर दें।